हर महिला चाहती है कि उसकी Pregnancy हेल्दी हो। जब वो प्रेग्नेंट होती है तो शुरू से ही उसके मन में एक तरह की घबराहट होती है कि उसकी Pregnancy हेल्दी रहे, उसकी Pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन ना आए। नमस्कार, मैं Dr Maneesha सिंह। आज के इस वीडियो में मैं आपको Pregnancy में ऐसे 10 साइन बताने वाली हूँ जो कि एक हेल्दी Pregnancy को दर्शाते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि आपकी Pregnancy हेल्दी चल रही है। पहला संकेत होता है जो हम छः से सात हफ्ते में डेटिंग अल्ट्रासाउंड करवाते हैं, उसमें बेबी की हार्ट बीट का आना। आमतौर से बेबी की हार्ट बीट छः या सात हफ्ते में आ जाती है। यदि बेबी की हार्ट बीट नहीं आती तो रिपीट अल्ट्रासाउंड आपके डॉक्टर आपको एडवाइस करेंगे दो हफ्ते बाद, और अगर फिर भी नहीं आती तो उसे हम मिस्ड अबॉर्शन कहते हैं। तो इसलिए अगर आपके बेबी की हार्ट बीट अल्ट्रासाउंड में आ गई है तो ये एक संकेत है कि आपकी Pregnancy हेल्दी है। दूसरा संकेत होता है जब डॉक्टर आपको अल्ट्रासाउंड लिखते हैं 11 से 13 हफ्ते वाला, जिसे हम एन टी एन बी स्कैन कहते हैं। एन टी एन बी स्कैन में भी दो तीन चीज़ें ऐसी होती हैं जो रेडियोलॉजिस्ट आपकी देखते हैं, जिससे पता चलता है कि आपकी Pregnancy हेल्दी है। अगर आपका N T N B scan normal है तो आपकी Pregnancy हेल्दी चल रही है। तीसरा संकेत है गर्भाशय के मुंह का बंद होना। गर्भाशय का मुंह, जिसे हम सर्विक्स कहते हैं, उसकी लेंथ यानी कि सर्वाइकल लेंथ, ये सर्वाइकल लेंथ अगर छोटी होती है तो प्री मैच्योर डिलीवरी का खतरा ज़्यादा होता है और ये सर्वाइकल लेंथ हमें अल्ट्रासाउंड में पता लग जाती है। तो अगर आपके सर्वाइकल लेंथ अल्ट्रासाउंड में नॉर्मल है तो ये भी एक Pregnancy का हेल्दी साइन है। Pregnancy से पहले अगर आपको ऐसी कोई मेडिकल कंडीशन है जैसे ब्लड प्रेशर या डायबिटीज़ या कोई किडनी प्रॉब्लम, तो ऐसे केसेस में आपको अपना ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा ताकि ये जो आपकी मेडिकल प्रॉब्लम है ये पूरी Pregnancy कंट्रोल में रहे। और अगर ये कंट्रोल में रहती है, जो भी आपके पैरामीटर्स हैं, चाहे तो ब्लड प्रेशर के हों या फिर शुगर के हों, ये अगर कंट्रोल में रहते हैं तो आपकी Pregnancy हेल्दी रहेगी। तीसरी तिमाही में किसी किसी महिला में ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। Pregnancy से पहले उनका ब्लड प्रेशर सही रहता है, लेकिन Pregnancy का जब थर्ड ट्राइमेस्टर यानी तीसरी तिमाही आता है तो उनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, जिसे हम Pregnancy इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन कहते हैं या जेस्टेशनल हाइपरटेंशन, या उनका शुगर बढ़ जाता है जिसे हम जेस्टेशनल डायबिटीज़ कहते हैं। तो आपको अपने ब्लड प्रेशर और शुगर का खास ध्यान रखना है ताकि ये बढ़ ना पाए और अगर बढ़ जाए तो ये कंट्रोल में रहे।
छठा संकेत होता है कि तीसरी तिमाही में भी जो अवनलाल होती है, प्लेसेंटा होती है, उसका गर्भाशय के मुंह पर ही होना। आमतौर से जब हम पहली तिमाही में या लेवल टू अल्ट्रासाउंड कराते हैं दूसरी तिमाही में, तो प्लेसेंटा किसी किसी केसेस में नीचे होती है, लेकिन जैसे जैसे बेबी ग्रो करता है, यूट्रस ग्रो करता है, ये प्लेसेंटा का माइग्रेशन ऊपर की तरफ हो जाता है। लेकिन अगर तीसरी तिमाही में भी आपका प्लेसेंटा नीचे की तरफ है तो ये खतरे का संकेत है। और अगर आपका अल्ट्रासाउंड में आपका ये प्लेसेंटा नॉर्मल है, ऊपर की तरफ है, तो एक ये अच्छा संकेत होता है। तीसरी तिमाही में जो डॉक्टर आपको अल्ट्रासाउंड कराते हैं उसमें भी बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जिससे हमें ये पता चलता है कि आपकी Pregnancy हेल्दी चल रही है। जैसे बेबी का वेट हो गया, या जो बेबी के आसपास पानी है जिसे हम एमनियोटिक फ्लूइड कहते हैं वो नॉर्मल है, या फिर जो मदर से बेबी में ब्लड फ्लो होना चाहिए वो सही है कि नहीं। अगर ये सब चीज़ें सही हैं तो ये भी Pregnancy का अच्छा संकेत, हेल्दी Pregnancy का संकेत माना गया है। आठवां संकेत होता है कि Pregnancy के दौरान ना आपका जो वेट गेन है ना बहुत ज़्यादा होना चाहिए, ना वेट गेन बहुत ही कम होना चाहिए। आमतौर से हम लोग ये मानते हैं कि Pregnancy में जो मदर का वेट गेन है वो 10 से 12 केजी, टोटल Pregnancy में 10 से 12 केजी होना चाहिए। अगर आपका वेट जो है वो 12 केजी से ज़्यादा हो गया है वेट गेन, या फिर आपका वेट गेन कम है, तो आपको अपना ख्याल ज़्यादा रखना है। अगर वेट गेन ज़्यादा हो जाता है तो Pregnancy के साथ बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस भी आ जाती हैं। तो अगर आपका वेट गेन 10 से 12 किलो तक है तो ये हेल्दी Pregnancy का संकेत है। नौवां साइन होता है कि जब डॉक्टर्स, आप डॉक्टर के पास विज़िट पे जा रहे हैं तो डॉक्टर आपके बेबी बम्प को एग्ज़ामिन करके बताते हैं कि जो आपका बेबी वेट है या बेबी ग्रोथ है वो सही है कि नहीं, जो आपका जेस्टेशनल एज चल रहा है, जितने महीने चल रहे हैं, जितने वीक्स Pregnancy के चल रहे हैं, उस हिसाब से आपका बेबी बम्प सही है कि नहीं। अगर वो कॉरेस्पॉन्ड करता है कि कितने वीक्स का आपका बेबी बम्प आ रहा है और कितने वीक्स की Pregnancy चल रही है, तो ये भी Pregnancy का एक हेल्दी संकेत है। और दसवां और आखिरी अच्छा संकेत होता है बेबी मूवमेंट्स का अच्छा होना। मदर को बेबी मूवमेंट्स फील करते रहना चाहिए और अगर बेबी मूवमेंट्स पूरे दिन में 24 घंटे में 10 से 12 बार हो रहे हैं तो ये हेल्दी संकेत है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि बेबी मूवमेंट्स कम हो रहे हैं बहुत, या आपको अगले चार पाँच घंटों से बिल्कुल भी बेबी मूवमेंट्स परसीव नहीं हुए हैं, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए। बेबी मूवमेंट्स एक ऐसी चीज़ है जो मदर को मदर की ही मॉनिटरिंग होती है, क्योंकि डॉक्टर के पास तो आप या पंद्रह दिन में एक बार जाएंगे या अगर तीसरी तिमाही में लास्ट ट्राइमेस्टर चल रहा होगा तो हफ्ते में एक बार जाएंगे। तो जो मदर की मॉनिटरिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो आपको ये हर रोज़ ध्यान रखना है कि आपके जो बेबी है उसका मूवमेंट सही हो रहा है कि नहीं। तो ये थे दस ऐसे संकेत जो कि हर महिला को पता होने चाहिए कि उसकी Pregnancy हेल्दी चल रही है कि नहीं। सबसे पहला हमारा हार्ट बीट का स्कैन हो गया, फिर हमारा एन टी एन वी स्कैन हो गया, गर्भाशय का मुंह नॉर्मल होना चाहिए, अल्ट्रासाउंड पे जो बेबी वेट है या बेबी के आसपास का पानी है या बेबी से मदर से बेबी का ब्लड फ्लो है वो भी सही होना चाहिए। और अगर ब्लड प्रेशर, शुगर ऐसी कोई प्रॉब्लम है पहले से ही है या Pregnancy में इंड्यूस हुई है तो उस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना चाहिए, प्रॉपर मॉनिटरिंग करनी चाहिए, बेबी मूवमेंट्स का ख्याल रखना चाहिए। Pregnancy में कितने अल्ट्रासाउंड्स होने चाहिए और उन अल्ट्रासाउंड्स का क्या सिग्निफिकेंस होता है, उनसे क्या पता चलता है, इस पर मैंने एक वीडियो बना रखा है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा और अगर आपके मन में कुछ क्वेश्चंस रह गए हों तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं ज़रूर ही उनका आंसर करूँगी। मेरे इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.